नमस्कार स्वागत है आपका एनीवर नियूस में दिन भर की बड़ी खबरों के साथ मैं हूं तो हीना चौबे संसद में विदेश मंत्री शुष्म स्वराज ने बड़ा बयान दिया है उन्होंने कहा कि इराग में लापता सभी 49 भारतियों की आतंकी संगठन IS-IS ने हत्या कर दी है सुष्मा ने कहा कि मारेगे सभी लोगों की DNA जाच कराई गई थी जिसके बाद सभी शवों की पहचान की गई है यह सभी शव पहाड़ी खोद कर निकाले गए हैं बता दें कि यह भारती मोसुल से लापता हो गए थे सुष्मा स्वराज ने कहा कि इनके शव को अमरित सर लाया जाएगा विदेश मंत्री ने बताया मैंने पिछले साल ही संसद में कहा था कि जब तक मुझे पक्के तोर पर कोई प्रमार नहीं मिलेगा मैं लापता लोगों को मृत गोशित नहीं करूँगी कल हमें इराक सरकार की तरफ से सूचना दी गए कि 38 लोगों के डियने 100 फीसदी मिल गए है और एक व्यक्ती का 70 फीसदी तक जीने मिला है विदेश मंत्री ने कहा मुझे 40 अगवा लोगों में से एक जीवित बचे शक्स हरजीत ने फोन किया था और बचाने की अपिल की थी उसने जो भी कहानी बताई थी कि 49 लोगों को सर में गोली मारी गई और उसे पैर में वो जंगल में भाग गया यह सब गलत है वो अली बनकर ट्रक में छिप कर भागा और इसकी पुष्टी भी जिस कमपनी में काम करता था उसने कर दी है वो बोले इंडिया को पहले छोड़का आएंगे और ब्रांगदेशी को बाद में छोड़का आएंगे बोले ऐसे लैंड में खड़े हो जाओ और जो तुमारे पास है तुमारे पैसे और मुबाइल हमें दे दो उनने हमें नीचे भी ठा दिया जब नीचे बिठाया उन्होंने हमारे पीछे ख़़ए हुआ है और हमें शूट कर दिया जब उन्होंने जहां से शूट किया और जो मेरे इस तरफ आदमी थे वो सभी नीचे लेट गए जब नीचे लेटे थे मैं देखा वो लेटे और मैं भी नीचे लेटे गया उन्हों जब गुली चुली की ना और एक आदमी जो मेरे पास था उसको गुली लगी उसकी जो जी लाग टंग मेरे पीट के आ गई पीट पैस मैं वहाँ पढ़ा रा नीचे और उन्हें सबी को गुली चला के खितम कर दिया टैक्सी रुकी उसने मुझे बिठाया थुरी दूर जाकर अपने गाड़ी को खड़ा कर दिया और दूसरी तरफ से गाड़ी आई उसने मुझे वहाँ उस गाड़ी में बिठा दिया जिन लोग ने हमें छूट किया था ना उसने जाकर फिर हमें मुझे उसको दे दिया उन ल में वहां ब्रिज के नीचे रखा फिर हमां वहां से चोरी बागे बता दे कि ये सभी भारती तीन साल पहले आईएस आईएस द्वारा अगवा किये गए थे अगवा हुए ज्यादा तर लोग पंजाब के रहने वाले थे वहां की सरकार की मदद से लापता लोगों की तलाश दी गई इराग के उच्चा अधिकारियों और विबिन संगठनों से विचार विमर्शकर केंद्री विरेश राज्यमंत्री वीके सिंग मोसूल शेहर भी गए आईएस आईएस द्वारा इस शेहर पर कबजा किये जाने से पहले भारती लोग मोसूल शेहर में ही काम करते थे हाल ही में इराग सरकार ने मोसूल को आईएस आईएस से कबजा मुक्त करवाया है Bureau Report, Anyone News